बिना कोई पैसे खर्चे घर में मौजूद चीज़ों के साथ मैं आज आपके साथ अपनी स्किन केयर रूटीन शेयर करूँगी। बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही ज़्यादा असरदार।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो आज मैंने सोचा कि ब्लॉग की शुरुआत यहाँ से करते हैं, ब्यूटीफुल से वेदर के साथ। और हमारे यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है, ठंडी ठंडी हवाएं चली हुई है। मैं काफ़ी देर से मतलब जैसे ही वीडियो ऑन करने लगती थी ना तो ठंडी ठंडी हवाएं चलती थी, फिर काम पे जाती थी, थोड़ी सी देर में क्या वेट करती हूँ, फिर उसके बाद शुरुआत करती हूँ। तो ऐसा करते करते ना लगभग पंद्रह बीस मिनट मुझे यहाँ पे हो गए। और जैसा अभी आप देख ही रहे हो, ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊँ। अच्छा, अगर आप मेरे ब्लॉग चैनल नहीं देखते होंगे, डेली लाइफ रूटीन में अपनी शेयर करती हूँ, तो आप Bandna Bhardwaj ब्लॉग के नाम से ही है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अच्छा, मैं आपके साथ यहाँ पे आज अपनी स्किन केयर रूटीन शेयर करने वाली थी। जैसा कि अभी आप देख ही रहे हो, ठंडी ठंडी हवाएं चलती है ना तो स्किन एकदम से फट जाती है। अभी आप मेरी स्किन भी देख रहे हो क्योंकि भाई सूरज की रोशनी में बाहर ही एकदम खड़ी हूँ तो स्किन शाइन कर रही है। और अगर आप अच्छे से केयर नहीं करते हो सर्दियों के मौसम में तो हमारी स्किन फटने लगती है, काली भी पड़ जाती है। जैसे धूल, प्रदूषण, मिट्टी जो भी है वो हमारी स्किन पे जमती रहती है और स्किन फिर फटती रहती है, काली पड़ती जाती है। तो किस तरह से आप केयर कर सकते हैं, देखिए मैं पहले ही बता दूं कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी रूटीन है मेरी। बहुत सारे केमिकल वाले प्रोडक्ट या फिर नाइट क्रीम है ये वो सो चीज़ें मैं नहीं यूज़ करना पसंद करती। ऐसा नहीं है, आप देखते हो कि ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन मुझे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ ही थोड़ी सी तसल्ली मिलती है और अच्छा भी लगता है। तो मुझे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से ही बेनिफिट मिलते हैं। तो वही मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। जैसा मैं पहले ही बता चुकी कि मैं भी आपको सिंपल सी लगे लेकिन बहुत इफ़ेक्टिव है ये रूटीन। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या करना है, किस तरह से मैं अपनी daily night skin care routine करती हूँ।
चेहरे पे कुछ भी अप्लाई करने से पहले हमें अपना चेहरा अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए। मैं अपना चेहरा वॉश करके आ चुकी हूँ और यहाँ पे बेबी हेयर बार बार फेस के ऊपर गिरते रहते हैं, इसलिए मैं इन्हें सिक्योर कर रही हूँ अच्छी तरह से। तो अच्छी तरह से अपने बालों को सिक्योर कर लीजिए ताकि आपको अपनी स्किन केयर रूटीन करते हुए कोई भी परेशानी ना हो। अभी सबसे पहली चीज़ जो मैं ले रही हूँ यहाँ पे, ये है गुलाब जल। चाहे से आपने अपना चेहरा वॉश किया है, चाहे से नहीं भी किया है, तो भी आपको क्या करना चाहिए, गुलाब जल एज अ टोनर मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास कोई टोनर है जिसे आप अपनी स्किन टाइप के वेस्ट पे यूज़ करते हैं रेगुलरली, आप वो भी यहाँ पे ले सकते हैं। लेकिन ये जो आपका गुलाब जल है ये भी बहुत ही अच्छी क्लींजर और टोनर का काम करता है। तो मैंने पहले अपने फेस को अच्छी तरह से टोन कर लिया। इससे क्या होगा कि हमारी स्किन का पीएच लेवल बैलेंस हो जाएगा और जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करोगे तो कोई भी इरिटेशन, इचिनेस या फिर कोई भी नुकसान आपकी स्किन को नहीं होने वाला है। अभी मैंने लिया है ये बादाम ऑयल, बादाम रोगन भी इसे बोलते हैं, विटामिन ई ऑयल भी आप ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल भी आप ले सकते हैं या फिर कैस्टर ऑयल भी ले ऑयल भी ले सकते हैं। जो भी ऑयल विटामिन ई से एनरिच्ड होता है वो आपको यहाँ पे लेना है और हमें करनी है अपने चेहरे की अच्छी तरह से मसाज। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सर्दियों का है मौसम और आपको अपनी स्किन की अच्छी तरह से केयर करनी होती है, स्पेशली अपने चेहरे को अच्छी तरह से मॉइस्चराइज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो इस तरह से इसे हम मतलब ऑयल मसाज भी बोलेंगे। तो सबसे पहला स्टेप हमारा रहता है टोनर का और उसके बाद डायरेक्टली मैं ये ऑयल मसाज कर रही हूँ। तो ऑयल मसाज के लिए मैंने आपको बता दिया, कोई सा भी ऑयल आप ले सकते हैं। अच्छी तरह से मसाज करना है। मसाज करने से आपकी स्किन टाइट होती है और आपके चेहरे पे ब्लड फ्लो भी इंक्रीज़ होता है, तो आपकी स्किन और भी ज़्यादा ग्लो करती है। अभी अगेन मैंने ले लिया है गुलाब जल। अगर आपको अपने चेहरे पे ऑयल एक्स्ट्रा लग रहा है तो एक्स्ट्रा ऑयल को भी रिमूव करने का काम कर रहा है। साथ ही साथ मैं इसे दोबारा एज अ टोनर ही इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस तरीके से जैसे हम अपने चेहरे को थपथपाते हैं ना, पानी फेंका और थपथपाया, उस तरह से मैंने इसे यूज़ किया। अभी मैंने लिया है ये लिप बाम, जिसे मैं अपने होंठों पे यूज़ करूँगी। अगेन अगर आपने ऑयल मसाज की है तो लिप्स पे भी आपको वो करनी है। और लिप बाम है, मतलब होंठ जो है ना हमारी स्किन की सबसे ज़्यादा सॉफ्ट त्वचा होती है और साथ ही हमारे आइज़ के ऊपर की जो त्वचा होती है वो भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है। तो जहाँ पर भी आपको बहुत ही ज़्यादा ड्राइनेस रहती है वहाँ पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप वैसलीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही बढ़िया रहती है। अगेन मैं फिर से एक बार अपने चेहरे को अच्छे से मसाज दे दूँगी ताकि मेरी स्किन एकदम टाइट रहे। मसाज करने से हमारी स्किन टाइट रहती है और हमारी एज से हम काफ़ी ज़्यादा छोटे दिखते हैं, यंग दिखते हैं। अभी ये मैंने लिया है एलोवेरा जेल और ये मेरी स्किन केयर रूटीन का लास्ट स्टेप है। तो इस पर मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, बहुत बार मैं आपके साथ शेयर भी कर चुकी हूँ। तो एलोवेरा जेल लगभग आधी जैसी चम्मच के करीब मैं, मैंने यहाँ पे लिया है, मैंने अंदाजे से ले लिया है। आप चाहें तो चम्मच की हेल्प से भी ले सकते हैं। और इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल ऐड किया है। विटामिन ई ब्यूटी विटामिन के नाम से जानी जाती है। आपके फेस पे कोई भी दाग धब्बा है उसको लाइटन करती है, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखती है और बहुत सारी आपकी स्किन प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन होती है। जैसे अगर आपको ब्लैक एंड वाइट की प्रॉब्लम रहती है उसके लिए भी बहुत अच्छे से काम करती है। मतलब बहुत सारी समस्याओं का इकलौता इलाज होती है। अगर आपको डार्क सर्कल की समस्या है जैसे मुझे है <laughs> तो आप इसे रेगुलरली यूज़ में ला सकते हैं। एकदम से मतलब कैप्सूल से डायरेक्ट यूज़ में ना लाएं, थोड़ा सा थिक होती है ये तो आपकी स्किन खिंचती है और आपको रिंकल्स वगैरह की समस्या हो सकती है। इसलिए किसी भी चीज़ के साथ आप इसे मिक्स करके ही यूज़ करें। जैसे मैंने अभी एलोवेरा जेल में इसे मिक्स किया है अच्छी तरह से और अब इस एलोवेरा जेल और विटामिन ई से हमने चेहरे को फिर से बहुत बढ़िया सी मसाज देनी है। ये जो स्किन केयर रूटीन मैं आपको बता रही हूँ, आप इसे हफ़्ते में दो बार यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे डेली बेसिस पे भी यूज़ में ला सकते हैं, आपको बेनिफिट ही मिलेंगे, नुकसान कोई भी नहीं होने वाला है, क्योंकि हमने इसमें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं ऐड की है जो कि आपकी स्किन को नुकसान पहुंचाए। तो इस तरीके से आपको अच्छी तरह से मसाज करना है। अच्छा एक चीज़ कहना चाहूँगी, अगर आपको किसी भी चीज़ से, जैसे कईयों को एलो एलोवेरा जेल से एलर्जी होती है, अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपको भी होती है तो आप वो चीज़ यहाँ पे ना यूज़ करें। पहले आप पैच टेस्ट करके देख लें कि कौन सी चीज़ आपको सूट कर रही है, अगर नहीं कर रही है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से इस तरीके से आप मसाज कीजिए। मैंने काफ़ी देर तक अच्छे से मसाज कर लिया। जैसे आप अच्छे से मसाज करोगे ना तो आपको अपनी स्किन खुद ब खुद एक पिंकिश जैसे ग्लो में मतलब आपको नज़र आने लगेगा। और जैसा मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि मसाज करने से आपको अगर रिंकल्स की समस्या है तो वो भी आपकी ख़त्म होने लगती है। इस तरीके से आपको अच्छे से मसाज करना है। आप देख सकते हैं कि अभी मेरा जो स्किन है काफ़ी ब्लश कर रहा है, काफ़ी ग्लो कर रहा है। मतलब आप खुद इसे यूज़ करके देखिएगा ना, फिर आपको खुद पता चलेगा कि वाकई में ये बहुत बढ़िया काम करती है। सर्दियों के मौसम के लिए परफेक्ट रेमेडी है, आप इसे रेगुलर बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं। अगेन अभी आपको क्या करना है कि गुलाब जल की हेल्प से अगर आपको एक्स्ट्रा चिपचिपापन महसूस हो रहा है या फिर आपको लग रहा है कि एक्स्ट्रा ऑयल है आपके चेहरे पे तो इस तरीके से आप इसे वाइप ऑफ कर सकते हैं और बस फिर आपको रात भर इसे इसी तरह से अपने चेहरे पे छोड़ देना है। मॉर्निंग में आप जिस भी तरह से चाहें फेस वॉश कर सकते हैं।
तो जैसा कि अभी आपने देखा, बहुत ही सिंपल सा रूटीन है। मैं भी आपको बहुत सिंपल लगा होगा, लेकिन बहुत बेनिफिशियल है। बहुत बार मैं आपके साथ शेयर भी कर चुकी हूँ और अगेन मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर अच्छा लगा होगा तो अगेन लाइक, शेयर और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइएगा। साथ ही बेल आइकन जो बन के आता है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, तभी नेक्स्ट आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते हैं। और बस फिर आज के ब्लॉग की मैं कर रही हूँ यहीं पे एंडिंग। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.